व्यूअर भाग्येश ने पूछा है कि Pictoblox में हम Arduino based traffic recognition robot कैसे बना सकते हैं। तो इस वीडियो में हम machine learning based smart robotic vehicles बनाना सीखते हैं। ये प्रोजेक्ट ड्राइवरलेस कार्स कैसे काम करती हैं, ये समझने में भी हेल्पफुल होगा। हमारी पहली Smart Vehicle गो साइन देखकर चल पड़ेगी और stop साइन देखकर रुक जाएगी। हम चाहें तो इस Smart Vehicle को हम लेफ़्ट और राइट मुड़ने के ट्रैफिक सिग्नल्स को रिकग्नाइज़ करने पर भी ट्रेन कर सकते हैं। तो स्टेप बाय स्टेप सीखते हैं कि हम स्मार्ट रोबोटिक व्हीकल्स कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले हम इस कार की असेंबली समझते हैं। हमारे पास इस कार को बनाने के लिए एक Arduino बोर्ड है, एक L two nine eight N motor driver board है, एक शैसी है जिस पे दो गियर्ड डीसी मोटर्स माउंटेड हैं। ये क्योंकि हम दो गियर्ड डीसी मोटर्स माउंट कर रहे हैं, इसलिए हम इन मोटर्स को डायरेक्टली Arduino से नहीं कनेक्ट कर सकते क्योंकि ये बहुत ज़्यादा करंट ड्रॉ करती हैं और इस इस वजह से हमारे को एक मोटर ड्राइवर बोर्ड चाहिए। इस मोटर ड्राइवर बोर्ड के कनेक्शंस हैं, यहाँ पर हमारे पास मोटर वन के ये दो वायर्स हैं, ये कनेक्टेड हैं और यहाँ पर हमारे पास ये मोटर टू के जो दो वायर्स हैं ये कनेक्टेड हैं। यहाँ पर हमारे पास जो हमारा बैटरी पैक है उसका जो पॉजिटिव टर्मिनल है वीसीसी वो कनेक्टेड है और उसके नेक्स्ट हमारे पास इस बैटरी पैक का जो ग्राउंड या नेगेटिव है वो कनेक्टेड है। फिर इस ग्राउंड से हमारे पास एक और वायर जा रहा है जो कि हमने Arduino के ग्राउंड पे कनेक्ट किया है ताकि हमारे सारे कंपोनेंट्स का ग्राउंड जो है वो कॉमन हो। उसके बाद हमारे पास यहाँ पर L two nine eight N में यहाँ पर जो पिन्स हैं ये फिर हमारे Arduino से कनेक्टेड हैं और ये कनेक्टेड हैं pin number three five ten and eleven पर। और L two nine eight N में दो साइड में और दो पिन्स होती हैं जिनको इनेबल पिन्स कहते हैं। ये इनेबल पिन्स को हमें कनेक्ट करना पड़ता है अगर हम मोटर्स की स्पीड कंट्रोल करना चाहें। पर इस प्रोजेक्ट में हम मोटर्स की स्पीड नहीं कंट्रोल कर रहे हैं, हम सिंपली मोटर्स को फॉरवर्ड, reverse, लेफ़्ट या राइट मूव करेंगे। इसलिए हमने ये इनेबल पिन्स नहीं कनेक्ट करी हैं, इंस्टेड इन इनेबल पिन्स पर एक जंपर लगाया हुआ है। नेक्स्ट हम Pictoblox में इसकी कोडिंग समझते हैं। तो मैं Pictoblox सॉफ्टवेयर में हूँ और मैंने यहाँ पर एक नया प्रोजेक्ट शुरू किया है और मैं यहाँ बॉटम लेफ़्ट में जाके एक्सटेंशन ऐड कर रहा हूँ रिकग्निशन कार्ड्स। तो जब हम ये Machine Learning का प्री ट्रेंड मॉडल लोड करते हैं तो इसके साथ जो इसके कार्ड्स हैं जिस पे ये मॉडल ऑलरेडी ट्रेंड है वो हमें इस लिंक को क्लिक करने से मिल जाते हैं। और ये मॉडल, ये न्यूमरल्स रिकग्निशन, ये ट्रैफिक साइन रिकग्निशन और जो ये बाकी यहाँ पर साइंस हैं इनको रिकग्नाइज़ करने में ऑलरेडी प्री ट्रेंड है। तो हम इनमें से ये stop और गो के जो ट्रैफिक सिग्नल है हम इसको यूज़ करेंगे। मैंने इनको प्रिंट करके एक आइसक्रीम स्टिक में इनको लगा रखा है।
तो यहाँ पर ये रिकग्निशन कार्ड्स के जो ब्लॉक्स हैं, उसमें हमारे को पहला ब्लॉक मिलता है turn the video on with zero percent transparency. इस कमांड से हमारा जो पीसी या लैपटॉप का वेबकैम है वो ऑन हो जाएगा। उसके बाद ये जो भी इमेज देख रहा होगा हम उसका एनालिसिस करेंगे कि वो ये जो प्री ट्रेंड साइंस हैं उनमें से कौन सा साइन कैमरा को नज़र आ रहा है। यहाँ पर दो ऑप्शन है हमारे पास, कैमरा या स्टेज। स्टेज की ऑप्शन का मतलब होगा कि स्टेज में अगर हम कोई स्प्राइट दिखाएंगे तो वो उसको रिकग्नाइज़ करेगा, पर इस वक्त हम कैमरा से रिकग्निशन करेंगे। और जब कैमरा इमेज को रिकग्नाइज़ कर लेगा तो उसके बाद हम, क्योंकि हम केवल गो और stop ये दो साइंस अभी यूज़ कर रहे हैं, हम कहेंगे कि अगर गो सिग्नल डिटेक्ट हुआ है तो हम आ, क्या चाहते हैं ये Arduino कार क्या करे, और अगर stop सिग्नल डिटेक्ट हुआ है तब हम क्या चाहते हैं। ये करने के बाद हमारे को नेक्स्ट Pictoblox को अपने Arduino से कनेक्ट करना पड़ेगा। मेरा Arduino बोर्ड मेरे लैपटॉप से कनेक्टेड है और उसके बाद जाके मैं यहाँ बोर्ड्स में Arduino Uno सेलेक्ट कर रहा हूँ। अगर आपके पास Arduino Mega या Nano है या E S P thirty two है तो आप ये बोर्ड्स भी सिलेक्ट कर सकते हैं। तो Arduino Nano सेलेक्ट करने पर ये पूछ रहा है कि कौन सा पोर्ट है, तो मेरा Arduino Nano इस पोर्ट से कनेक्टेड है। आपको अपना करेक्ट पोर्ट यहाँ सेलेक्ट करना है। जब आप अपना करेक्ट पोर्ट सेलेक्ट कर लोगे तो आपका Arduino आपके Pictoblox से कनेक्टेड है। फिर यहाँ पर हमारे पास दो मोड हैं Arduino को कंट्रोल करने के, एक स्टेज मोड है, एक अपलोड मोड है। अगर मैं अपलोड मोड में जाता हूँ तो ये C plus plus code generate करता है और यहाँ से हम अपलोड अपने C plus plus code बनाकर यहाँ से अपलोड करते हैं। पर अपलोड मोड में ये जो ए I am L के एक्सटेंशंस हैं ये काम नहीं करते हैं, इसलिए हम अपलोड मोड नहीं यूज़ कर सकते हैं, हमें स्टेज मोड यूज़ करना पड़ेगा। स्टेज मोड का मतलब है कि हम जो भी यहाँ कमांड्स लिखेंगे वो वाया bluetooth हमारे Arduino को भेजी जाएंगी। नेक्स्ट हमारे को यहाँ पर ये अपलोड फर्मवेयर, इस फर्मवेयर को अपलोड करना है अपने Arduino में to connect Pictoblox with the Arduino using Bluetooth. ये अपलोड फर्मवेयर फर्स्ट स्टेप है और सेकंड स्टेप पर आपको स्टेम्पीडिया की वेबसाइट पर जाकर ये Pictoblox लिंक जो है इसको डाउनलोड करना है। तो अगर आपके पास विंडोज़ OS है तो आप विंडोज़ के लिए एग्जीक्यूटेबल फाइल डाउनलोड करोगे और उसको इंस्टॉल करके बैकग्राउंड में रन करोगे। इन माई केस ये Pictoblox लिंक जो है ये बैकग्राउंड में सॉफ्टवेयर ये रन हो रही है। वंस आपने ये दोनों स्टेप्स कंप्लीट कर लिए, फर्म फर्मवेयर अपलोड कर दी और Pictoblox लिंक जो है वो बैकग्राउंड में काम कर रहा है, तब आप अपने Pictoblox को अपने Arduino से वाया bluetooth कनेक्ट कर सकते हो। और जब हमने ये यहाँ पर बोर्ड सेलेक्ट किया था Arduino Uno, तो हमारे को ये बहुत सारे और प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स मिल गए हैं, कुछ Arduino से रिलेटेड, कुछ मोटर्स और सर्वोज चलाने के लिए और और सेंसर्स और और कंपोनेंट्स को चलाने के लिए भी यहाँ पे हमारे पास प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स हैं। इस वक्त हम ये पी डब्ल्यू एम पिन्स को यूज़ करते हुए अपनी कार को फॉरवर्ड या reverse करेंगे।
तो यहाँ पर हम प्रोग्राम अब क्या लिख रहे हैं कि हम कह रहे हैं कि when green flag is clicked turn on the video with zero percent transparency. तो हमारा कैमरा जो है वो ऑन हो जाएगा, पर क्योंकि हम गो और stop अल्फ़ाबेट्स दिखा रहे हैं एज साइंस तो वो इन्वर्टेड आएंगे। और अगर हम चाहते हैं कि वो इन्वर्टेड ना आए, स्ट्रेट आए, तो हमारे को कैमरा ऑन फ्लिप ऑन करना पड़ेगा ताकि कैमरा जो इमेज है उसको फ्लिप कर देगा, तो गो और stop जो है वो साइन हमारे को ठीक नज़र आएंगे। फिर हम कह रहे हैं कि analyse the image from the camera, और फिर हम कंडीशन चेक करना चाहते हैं। तो मैं एक ये कंडीशनल स्टेटमेंट ला रहा हूँ कि if go sign is detected then हम क्या चाहते हैं, हम चाहते हैं कि हमारी जो मोटर्स हैं वो पिन थ्री, फाइव, टेन और इलेवन में हमने लगाई हैं, तो हम उनको फॉरवर्ड मूव करना चाहते हैं। तो एक मोटर वन जो है वो थ्री और फाइव पिन पर है, तो हम चाहते हैं कि एक पिन जो है वो हाई हो और दूसरी पिन जो हो वो लो हो। तो इस तरीके से सर्किट जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। फिर हमारी डीसी मोटर टू जो है वो टेन एंड इलेवन पिन्स पर है, तो अगेन हम चाहते हैं कि एक मोटर हाई हो और एक मोटर लो हो। ये अब हमारी जो कमांड है वो होगी कि अगर सिग्नल गो है तो इस तरीके से मूव करना, और इसी को डुप्लीकेट करके फिर हम कह रहे हैं कि अगर सिग्नल stop है तब सारी मोटर्स को रोक देना। तो मैं सब मोटर्स को ज़ीरो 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 कर रहा हूँ। और फिर हम चाहते हैं कि ये जो हमारी कंडीशंस हैं ये फॉरएवर चेक होती रहें, तो यहाँ से मैं फॉरएवर का एक ब्लॉक ला रहा हूँ और इसके अलावा मैं ये जो हमारी analyse image from the camera है इसको भी फॉरएवर ब्लॉक के अंदर डाल रहा हूँ, ताकि जो हमारा कैमरा है वो कॉन्स्टेंटली रिकग्नाइज करता रहे कि उसको क्या इमेज दिख रही है, stop या गो। तो अब हम इसको टेस्ट करके देख सकते हैं। मैं इस स्प्राइट को साइड में कर रहा हूँ। यहाँ पर जब मैं कैमरा ऑन करता हूँ तो हमारा प्रोग्राम एकदम परफेक्ट काम कर रहा है। अब हम चाहें तो हम और भी जो traffic सिग्नल्स हैं हम उनको यूज़ कर सकते हैं। ये जो प्री ट्रेंड मॉडल है इसमें हमारे पास ये लेफ़्ट और राइट ये सिग, ये सिग्नल्स भी हैं और ये यू टर्न का सिग्नल है, पर हम इसको मे बी reverse करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो इसका कोड लिखते हैं। तो अगर हमारे को अपनी कार को लेफ़्ट टर्न करना है तो हम क्या चाहते हैं कि कोई एक मोटर जो है वो चले और दूसरी मोटर रुकी रहे। तो अगर हमें लेफ़्ट मोड़ना है तो हमारे को राइट वाली मोटर चलानी है एंड वाइस वर्सा। तो यहाँ पे मैं कह रहा हूँ कि अगर हमारा turn left ये सिग्नल रिकग्नाइज हुआ तो मोटर वन को ऑन कर देना, मोटर टू को ऑफ करना। और अगर ये ऐसा करने से ये car, car actually right turn हो रही होगी तो all we have to do is इसको हमें ज़ीरो करना होगा और इसको टू फिफ्टी फाइव करना होगा।
और इसी तरीके से राइट टर्न कराने के लिए हमारे को, हम चाहते हैं कि एक व्हील चले दूसरा ना चले। तो जब एक व्हील चलता है दूसरा नहीं चलता है तो कार जो भी व्हील चल रहा होता है उसकी ऑपोजिट डायरेक्शन में टर्न हो जाती है। तो क्योंकि यहाँ पर हमने 255 3 पर किया है, मोटर वन पे किया है, हम यहाँ पे कह रहे हैं कि मोटर टू को ऑन कर देना और मोटर वन को ऑफ कर देना जब ये टर्न राइट साइन डिटेक्ट हो। फिर हमारे पास एक और साइन है जो कि एक्चुअली यू टर्न का है, पर हम उसको लेट्स से कार को reverse करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो कार को अगर हमारे को reverse करना है तो यहाँ पर अगर हम कह रहे थे कि फॉरवर्ड के लिए थ्री पिन जो थी वो हाई थी और फाइव जो थी वो लो थी, तो अगर हम मोटर्स की पोलैरिटी फ्लिप कर देते हैं, उनका जो भी जिस भी पॉइंट पर हम करंट दे रहे थे हम उसके दूसरे पॉइंट पे करंट देते हैं, तो मोटर्स जो हैं वो दूसरी डायरेक्शन में रोटेट करना शुरू कर देती हैं। अगर हम इन दो कमांड्स को कंपेयर करें तो ये अगर स्ट्रेट जाने की थी तो हम यहाँ पे यू टर्न का सिग्नल हम यूज़ कर रहे हैं, पर हम चाहते हैं कि यहाँ मोटर थ्री हाई थी तो यहाँ पर हम मोटर थ्री को लो रख रहे हैं और फाइव को हाई कर रहे हैं, और लाइक वाइज यहाँ टेन जो थी वो हाई थी, इलेवन लो थी, तो हम इसका ऑपोजिट कर रहे हैं कि टेन जो है वो लो है और इलेवन हाई है। तो ये reverse करने की वजह से जो भी पोलैरिटी है हमारी, हम उसको मोटर की पोलैरिटीज़ को फ्लिप कर रहे हैं। इसकी वजह से अगर यहाँ पर कार फॉरवर्ड जा रही थी तो इस कॉम्बिनेशन से कार reverse जाएगी। एंड उसके बाद हमारे को बस ये सब चीज़ें जो हैं वापस आ, इस फॉरएवर लूप में डालनी है। तो हम इस फॉरएवर लूप में बाकी सारे जो हमारे सिग्नल्स हैं, बाकी सारे जो हमारी इफ़ देन कंडीशनल्स हैं वो डाल रहे हैं। तो अब हमारे पास प्रोग्राम है कि कैमरा ऑन होगा, इमेज एनालिसिस होगा, अगर गो होगा तो फॉरवर्ड जाएगी, अगर stop होगा तो रुक जाएगी, अगर लेफ़्ट होगा तो एक मोटर चलेगी दूसरी रुक जाएगी, अगर राइट होगा, हम इसको यहाँ डाल सकते हैं जस्ट फॉर क्लैरिटी, कि अगर राइट होगा तो दूसरी मोटर जो है वो चलेगी, ये रुक जाएगी, और अगर reverse या यू टर्न का साइन होगा तो जो हमारी फॉरवर्ड की पोलैरिटी थी हम उसको यहाँ टोटली उसको फ्लिप कर रहे हैं। तो नेक्स्ट हम इसको ट्राई करके देख सकते हैं। Turn right पर हमारी राइट मोटर जो है वो काम कर रही है, turn left पर हमारी लेफ़्ट मोटर जो है वो काम कर रही है, राइट रुक जा रही है। यू टर्न पर हमारी दोनों जो मोटर्स हैं वो reverse जा रही हैं, एंड अगेन राइट पर राइट मोटर, stop पर दोनों मोटर्स रुक जाती हैं, गो पर दोनों मोटर्स फॉरवर्ड जाती हैं और यू टर्न पर दोनों मोटर्स reverse जाती हैं।
तो हमारा प्रोग्राम एकदम परफेक्ट काम कर रहा है। आई होप आपको इस ट्यूटोरियल से समझ में आया कि जो हमारे ये ए I am L extension हैं वो कितनी आसानी से हम यूज़ कर सकते हैं टू कंट्रोल Arduino, और फॉर दैट मैटर अभी हमने एक्चुएटर्स को कंट्रोल किया है, यानी कि हमने मोटर को कंट्रोल किया है, पर आप चाहो तो इनके थ्रू फिर और भी कोई भी एल सी डी डिस्प्ले या यहाँ पर और भी जितने भी हमारे को कंपोनेंट्स मिल रहे हैं, हम उन सबको using A I M L control कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये प्रोजेक्ट पसंद आया और आप इसको बनाना ट्राई करोगे।